कांग्रेस पार्टी को हमेशा से लगता रहा है कि भारत देश उनकी जागीर है। यहाँ कांग्रेस पार्टी से मेरा मतलब नेहरू गांधी परिवार से है। अगर चुनाव की व्यवस्था नहीं होती तो राहुल गांधी जैसा व्यक्ति हमारा प्रधानमंत्री होता। अगर राहुल को लगता है कि वही प्रधानमंत्री की कुर्सी के हकदार हैं तो इसमें गलती उनकी नहीं है, क्योंकि यह सिलसिला तो पहले से चला आ रहा है। आइए थोड़ा उन्नीस में चलते हैं। 27 मई का दिन था जब नेहरू ने अपनी अंतिम सांस ली। एक युग का अंत हुआ, मगर कश्मकश यह भी थी कि अब नेहरू के बाद कौन? क्योंकि यह एक बहुत अहम फैसला था। अगर यह गलत हो जाता तो एक संयुक्त हिंदुस्तान का सपना बिखर सकता था। प्रधानमंत्री पद के लिए तीन नाम सामने आए, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी। तत्कालीन कांग्रेस के अध्यक्ष के जीरो कामराज व्यक्तिगत रूप से मोरारजी देसाई को पसंद नहीं करते थे। और उनके सामने एक और चुनौती थी कि एक ऐसे आदमी को चुने जो नेहरू की भरपाई कर पाए। मोरारजी प्रधानमंत्री बनना चाहते थे, ये उनकी दिल्ली तमन्ना थी, मगर बहुत से लोग लाल बहादुर के पक्ष में भी थे। काफी सोच विचार एवं पार्टी में आंतरिक चुनाव के बाद लाल बहादुर शास्त्री को प्रधानमंत्री बन दिया गया। मगर इसके साथ एक और काम हुआ जो आज भी बरकरार है, वह था कांग्रेस पार्टी को प्रधानमंत्री पद से भी ऊपर रखना। इसका उदाहरण हमने मनमोहन सिंह के कार्यकाल में देखा है। इसी कारण से लाल बहादुर को काफी कमजोर समझा जाने लगा। पत्रकार भी उनसे काफी तीखे रवैये में बात करते थे। नेहरू की मृत्यु के बाद उनके आवास को नेहरू मेमोरियल में बदलने की मांग उठने लगी। इसके पहले लाल बहादुर शास्त्री इस पर कोई फैसला ले पाते, इंदिरा गांधी ने उनको एक चिट्ठी लिख दी। इस चिट्ठी में पूछा गया था, आप तीन मूर्ति भवन को स्मारक बनाना चाहते हैं या खुद वह रहना चाहते हैं? अगर आप जल्दी फैसला करते हैं तो बेहतर होगा। वैसे मैं हमेशा मानती रही हूं कि तीन मूर्ति भवन रिहाइश के लिहाज से काफी बड्ढा है, मगर नेहरू जी की बात कुछ और थी और उनसे मिलने वाकई तादाद काफी ज्यादा थी। ये बात लाल बहादुर शास्त्री जी को बहुत चुभी। इसके कुछ दिन बाद शास्त्री जी के पास नेहरू जी की छोटी बहन की चिट्ठी आई, जिसमें लिखा था, तीन मूर्ति भवन को नेहरू के स्मारक में नहीं बदलने का फैसले से इंदिरा को काफी परेशानी हो रही है। वो कभी-कभी तो बेहोश भी हो जा रही हैं। आपका यह फैसला एक अत्याचार है। ये बात लाल बहादुर शास्त्री जी को इतनी बुरी लग गई कि उन्होंने बोला कि अब मैं तीन मूर्ति भवन की तरफ देखूंगा भी नहीं। देश के प्रधानमंत्री का इतना बड़ा अपमान होगा यह किसी ने नहीं सोचा था। कांग्रेस पार्टी आज तक यही करती आई है। नेहरू, इंदिरा और राजीव गांधी के नाम पर इतनी संस्थाएं हैं, क्या इनके अलावा देश में और महान लोग नहीं हुए? इसका जवाब तो वही लोग देख सकते हैं। क्या पता भविष्य में राहुल और सोनिया के नाम पर यह सब देखने को मिले।